Hello students, welcome in Admiral Convent School.
Hello students, I am Shine Luthra. Today I will teach you class 6 chapter 3 exercise 3.6. Let's start. First question is find the HCF of the following numbers. हमें जो नीचे HCF दे रखे जो हमें नंबर्स दे रखे हैं हमें इनके HCF जो है फाइंड आउट करने हैं। तो फ़र्स्ट है हमारा 18 एंड 48. हमें इन सबके जो है HCF find out करने हैं। तो सबसे पहले हम 18 और 40 के प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेंगे। जैसे कि अगर हमें एचसीएफ निकालना है एचसीएफ निकालने के लिए पहले हमें 18 का और 48 का, इस तरीके से हम इसको प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। जब हम इस तरीके से निकालेंगे तो जो हमारे पास नंबर्स आएँगे, जो उसके फैक्टर्स निकलते हैं, ये हमारे प्राइम नंबर्स होते हैं, ठीक है? तो हम इन जो प्राइम नंबर्स को जो हमारे फैक्टराइजेशन में आए हैं, उनको हम यहाँ लिख लेंगे। 18 के फैक्टर क्या बन गए? टू, थ्री और थ्री। ऐसे ही 48 के फैक्टर, उसके बाद जो दोनों में कॉमन है वो हम यहाँ लिखेंगे, यानी कि जो 18 और 48 में कॉमन है वो 2 और 3 है। तो एचसीएफ क्या होगा 18 और 48 का? 6, 2 इंटू थ्री। जो भी हमारे कॉमन मल्टी, जो भी हमारे कॉमन फैक्टर निकलेंगे हम उसको मल्टीप्लाई कर देंगे, जो मल्टीप्लाई करके आंसर आएगा वही हमारा एचसीएफ होगा, ठीक है। ऐसे ही बी में 30 और 42 का हम प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेंगे, यानी कि हम इसको फैक्टर्स निकाल लेंगे पहले 30 के और 42 के। हमने 30 और 42 के प्राइम जो हमने फैक्टर निकाल लिए, उसके प्राइम फैक्टराइजेशन हमने यहाँ लिख लिए। उसके बाद हम इसमें से कॉमन निकाल लेंगे, 2 और 3 कॉमन आ रहा है इसमें भी, और इसका जो कॉमन फैक्टर क्या आया 2 और 3, और इसका एचसीएफ क्या आएगा 30 और 42 का 2 into three is equal to six, इसका भी जो है एचसीएफ 6 ही आया। सी देखते हैं, इसमें भी हमें 18 और 60 के इससे इससे फैक्टर निकाल के लिख लेंगे, उसके बाद इसमें से कॉमन निकाल लेंगे, इसमें भी हमारा 2 और 3 ही कॉमन आ रहा है, और उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आ जाएगा 6, 2 इंटू थ्री सिक्स, यानी कि इसका भी जो है एचसीएफ क्या आया 6 ही आया। ऐसे ही 26 और 63 का किया हमने, दोनों के फैक्टर्स निकाल लिए, जो उसके प्राइम फैक्टर थे वो हमने यहाँ लिख दिए। इसमें क्या कॉमन आ रहा है, दोनों में 3 आ रहा है कॉमन और दोनों में 3, तो 3 दोनों में 3 और 3 कॉमन आ रहा है, तो 3 इंटू थ्री कितना हो गया 9 हो गया, तो इसका एचसीएफ क्या हो गया 9 हो गया, ठीक है। ऐसे ही ई करेंगे हम, ई में भी हमें 36 और 84 दोनों के जो है हमने पहले फैक्टर्स निकाल लिए, उसके फैक्टर्स यहाँ पे लिख लिए, फिर इसमें से कॉमन आया 2, 2 और 3, तो 2 इंटू टू इंटू थ्री कितना हो गया 12, तो इसका एचसीएफ क्या हो गया 12 हो गया। 34 के निकाल लेंगे, 34 का हो गया 2 इंटू सेवनटीन और 102 का कितना हो गया 2 इंटू थ्री इंटू सेवनटीन, और इनके हमने यहाँ लिख लिया। इसमें क्या कॉमन आ रहा है, सिर्फ 2 ही कॉमन आ रहा है, तो 34 और 102 का एचसीएफ क्या होगा सॉरी सेवनटीन भी कॉमन आ रहा है इसमें। टू और सेवनटीन कॉमन आ रहा है तो इसका जो कॉमन फैक्टर है वो है टू और सेवनटीन, तो इसका एचसीएफ क्या होगा? Two into seventeen thirty four. ऐसे ही पहले हम जी के जी के भी हमें तीन नंबर्स दे रखे हैं। अब हमने इन तीनों नंबर्स के पहले फैक्टर्स निकाल लेने और यहाँ पे लिख लेंगे। इसमें क्या कॉमन आ रहा है? फाइव कॉमन आ रहा है और सेवन भी तीनों में कॉमन आ रहा है, तो five into seven thirty five. क्या फैक्टर हो गया इसका? Thirty five. H में भी ऐसे करेंगे, पहले नाइन्टी वन के फैक्टर, फिर ट्वेल्व के, फिर फोर्टी नाइन के, तीनों के जब हमने फैक्टर, सॉरी वन हंड्रेड ट्वेल्व है ये, वन हंड्रेड ट्वेल्व के, नाइन्टी वन का क्या आया? सेवनटीन और थर्टीन, वन हंड्रेड ट्वेल्व का two into two into two into seven और फोर्टी नाइन का सेवन। अब तीनों में जो है सिर्फ सेवन ही कॉमन आ रहा है और कोई भी नंबर नहीं है जो कॉमन हो, तो इसका एचसीएफ भी क्या होगा? सिर्फ सेवन ही होगा। ऐसे ही अब हमें एटीन, फिफ्टी फोर और एटी वन के निकालने हैं, तो एटीन के पहले निकाल लेंगे फैक्टर्स, फिर फिफ्टी फोर, फिर एटी वन, जो इसमें कॉमन है फिर उस पर हम सर्कल करेंगे। देखो अब टू जो है वो नहीं आ रहा है इसमें कॉमन, तो ये टू हमारा नहीं है, तो इसमें क्या कॉमन आ रहा है? थ्री तीनों में कॉमन आ रहा है और एक थ्री और है जो इसमें कॉमन आ रहा है, तो थ्री इंटू थ्री कितना हो जाएगा? थ्री, दो थ्री जो इसमें कॉमन है तो थ्री इंटू थ्री नाइन, तो इसका फैक्टर क्या हो जाएगा? नाइन, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ दो बार जो है वो थ्री कॉमन आया। उसके बाद इसका जो लास्ट है जे, ट्वेल्व, फोर्टी फाइव और सेवेंटी फाइव, तीनों के हमने निकाल लिए फैक्टर्स, ट्वेल्व के लिख लिए, फोर्टी फाइव के लिख लिए और सेवेंटी फाइव। अब तीनों में जो है सिर्फ एक थ्री ही है जो कॉमन आ रहा है, इसके अलावा कोई और नंबर नहीं है, तो इसका एचसीएफ क्या हो गया? थ्री हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे, write the HCF to consecutive numbers, write the HCF of two even numbers and write the HCF of two, sorry, write the HCF of two consecutive numbers, write the HCF of two consecutive even numbers and consecutive odd numbers. ठीक है, हमें इसमें एचसीएफ निकाल, नंबर हमें अपने पास से लेने होंगे। अब दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का हमें पहले एचसीएफ निकालना है, तो कोई भी आप दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर मतलब जो काउंटिंग में आते हैं एक के बाद एक, आप फाइव सिक्स भी लिख सकते हो, सेवन एट भी लिख सकते हो, टू थ्री भी ले सकते हो, कोई भी दो। तो हमने यहाँ पे थ्री और फोर ले लिया, थ्री का हमने एचसीएफ निकाला, फोर का हमने एचसीएफ निकाला, तो इसमें क्या कॉमन आ रहा है, एचसीएफ कैसे निकलेगा इसका? थ्री का निकाला तो पहले थ्री से किया, फिर वन से किया, फिर फोर का निकाला तो फिर फोर से किया, फिर वन से किया। वैसे अदरवाइज जब हम करते हैं फैक्टराइजेशन तो हम इसको वन से नहीं करते, लेकिन हमें सिर्फ स्पेशल कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स निकालने का ही बोला गया है, तो हमें इस केस में इसको वन से भी करना पड़ेगा। ठीक है, ये बताने के लिए कि जो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स है उनका एचसीएफ होता क्या है। जो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स होते हैं उनका एचसीएफ हमेशा वन होता है, क्योंकि इसके अंदर सिर्फ वन ही कॉमन आता है। देखो इसको हमने जब किया थ्री और वन आया, फोर और वन आया, तो इसमें जो है वन कॉमन है, तो कॉमन फैक्टर वन हो गया और एचसीएफ भी वन हो गया। तो क्या इसमें यह समझाया जा रहा है कि जब भी हम दो कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स का एचसीएफ निकालते हैं तो हमेशा वो वन आता है। ठीक है, ऐसे ही दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स का निकालना, तो दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स क्या है, टू और फोर, टू भी एक इवन नंबर है और फोर भी एक इवन नंबर है।
और इसके बाद में बीच में थ्री आ जाता है, वो इवन नहीं ऑड नंबर है, इसलिए कॉन्जिक्यूटिव में टू और फोर लिखेंगे हम। टू का एलसीएम निकाल, टू का हमने फैक्टराइजेशन किया और फोर का किया। उसके बाद हम इसके कॉमन फैक्टर क्या आ गए, दोनों में वन आ गए। अब और टू भी आ गया इसके अंदर, वन को टू से मल्टीप्लाई किया टू, तो क्या आया, एचसीएफ और two consecutive even number is two. जब हम दो कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर्स को हम फैक्टर्स कर, एचसीएफ निकालते हैं उसका, तो उसका एचसीएफ क्या आता है, टू आता है। ऐसे हमें दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स का भी जो है एचसीएफ निकालना। तो दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स हमने यहाँ पे थ्री और फाइव ले लिए, थ्री का निकाला वन और थ्री, फाइव का निकाला वन और फाइव, तो इसमें भी हमारा क्या कॉमन आ रहा है, वन। तो जब हम दो कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर का एचसीएफ निकालते हैं तो हमारा एचसीएफ वन आता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। HCF of co-prime number 4 and 5, 4 and 15 was found as follow by factorization. 4 का अगर हम एस निकालते हैं फैक्टराइजेशन तो क्या होता है, टू इंटू टू। फिफ्टीन का निकालते हैं तो थ्री इंटू फाइव होता है, थ्री। ठीक है, since there is no common prime factor, अब इनके अंदर कोई भी कॉमन प्राइम फैक्टर नहीं है क्योंकि ये को प्राइम नंबर है ना। देखो इसमें टू और टू है, इसमें थ्री और फाइव, कोई भी कॉमन, कॉमन फैक्टर नहीं है। सो एचसीएफ और फोर एंड फिफ्टीन is zero, तो इसका जो एचसीएफ होगा जीरो होगा। Is the answer is correct, तो इसका आंसर करेक्ट है। If not, अगर नहीं है ये आंसर करेक्ट कि इनका जो फैक्टर है वो जीरो कॉमन है, हमें इन्होंने हमें बोला कि इनका जो फैक्टर, इनका जो एचसीएफ है वो जीरो होगा क्योंकि कोई भी दोनों में कॉमन फैक्टर नहीं आ रहा, तो it means इसका आंसर जीरो होगा। अब हमें बताना है कि जो जीरो है वो आंसर सही है या नहीं। अगर नहीं है तो कैसे इसको हम सही करेंगे, इसका आंसर सही क्या है। फिर पहले हमने फैक्टर लिख लिए फोर के, वन टू और फोर, ठीक है, और फिफ्टीन के लिख लिए one three five and fifteen. तो अब इसमें से क्या कॉमन आ रहा है, एक बार दोबारा आप इस क्वेश्चन को देखिए। HCF of co prime number four and fifteen, यानी कि जो को प्राइम नंबर फोर और फिफ्टीन है was found as also follow by factorization. अब यहाँ पर जो हमें इसका फैक्टराइजेशन करना है, ठीक है, यानी कि हमें फोर और फिफ्टीन के फैक्टर्स निकालने हैं। पहले जब हमें एचसीएफ निकालने के लिए बोला गया था, जैसे कि क्वेश्चन नंबर वन में, तो हम उसके क्या निकाल रहे थे, प्राइम फैक्टर्स निकाल रहे थे जब हम उसका फैक्टराइजेशन कर रहे थे। तो यहाँ पे हमें सिर्फ उन्होंने फैक्टराइजेशन करने के लिए बोला, जैसे हम फोर का कैसे लिखेंगे फैक्टर, जैसे हम लिखते हैं फैक्टर कैसे लिखते हैं, one into four, two into two, ठीक है, तो क्या फैक्टर हो गए इसके, वन टू और फोर। ऐसे फिफ्टीन के क्या करेंगे, one into fifteen, थ्री इंटू फाइव तो क्या फैक्टर बन गए? वन थ्री फाइव और फिफ्टीन अब इसमें से क्या कॉमन आ रहा है दोनों में? वन कॉमन आ रहा है। So common factor is four fifteen is one तो एस, इसलिए H C F और फोर एंड फिफ्टी इज़ जो उसका जो एच सी एफ़ होगा वो वन होगा क्योंकि कॉमन फैक्टर वन आ रहा है। एंड नॉट ज़ीरो ज़ीरो नहीं होगा इसका। तो जो हमें आंसर दे रखा है बुक के अंदर कि उसका जो आंसर है वो ज़ीरो होगा तो आंसर इज़ नॉट करेक्ट आप ये लाइन ऊपर लिख दीजिए इस तरीके से। आंसर इज़ नॉट करेक्ट पहले ही लिख दीजिए, क्योंकि उन्होंने बोला कि बिकॉज़ बिकॉज़ के बाद अब इसको सॉल्व कीजिए। Because factor of four are this and factor of fifteen are this so common factor of four and fifteen is one so HCF for four and fifty is fifteen is and fifteen is one not zero ठीक है? तो इसका एचसीएफ ज़ीरो नहीं आएगा वन आएगा। तो यहाँ पे जो हमारी एक्सरसाइज है 3.6 यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। होपफुली आपको हमारा वीडियो हेल्पफुल लगा हो। वीडियो हेल्पफुल लगे तो please like share and subscribe करें। Thank you.